तो अगर आप एक नया Smartphone देख रहे हो चालीस हजार के प्राइस टैग पे, तो इस Smartphone कैटेगरी में आपको करंटली काफी जबरदस्त Smartphone देखने को मिल जाएंगे। आपको Qualcomm Snapdragon triple eight processor देखने को मिल जाएगा, आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, वो भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ, अच्छा कैमरा देखने को मिल जाएगा और आपकी रिक्वायरमेंट कुछ भी हो इस Smartphone कैटेगरी में आपको एक Smartphone ऐसा जरूर मिल जाएगा जो आपकी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स पूरी करे, वो भी प्रीमियम फीचर्स के साथ। तो इस वीडियो में हमने शॉर्टलिस्ट करे हैं ऐसे ही पांच बेस्ट करंटली अवेलेबल Smartphone और इन सभी के हम प्रोस के साथ साथ कॉन्स भी बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो हमारी लिस्ट में पांचवें नंबर का जो फोन है वो है MI की तरफ से 11X Pro। इस फोन में आपको 6.67 इंच का फुल HD plus 120 hertz का AMOLED display देखने को मिलता है, HDR10 plus के सपोर्ट के साथ, और इसके स्क्रीन में मिलेगा आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की, तो इस फोन में आपको Qualcomm Snapdragon triple eight देखने को मिलता है जो कि 5 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बेस है। जीपीयू आपको देखने को मिलेगा Adreno 660, LPDDR5 RAM और UFS 3.1 storage के साथ। इस फोन का AnTuTu score है सेवन लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड। अब बात करते हैं इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में आपको 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और इससे आप 8K video ले पाएंगे 30 FPS पे, और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 20 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। 4500 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है बावन मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। इस फोन का वेट है 196 ग्राम और मोटाई है 7.8 mm। ये फोन आप तीन कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक, व्हाइट और सिल्वर। इसका eight plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आप थर्टी सेवन थाउजेंड में खरीद पाएंगे। तो आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमियों की, और इस फोन की जो सबसे बड़ी कमी है वो है इस फोन का कैमरा। चाहे इस फोन का फ्रंट कैमरा हो या फिर रियर कैमरा हो, ये दोनों ही काफी पुअर परफॉर्म करते हैं। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की, तो वो है इस फोन का सॉफ्टवेयर, जिसमें काफी ज्यादा रिफाइनमेंट की जरूरत है। तो अभी इस चैनल पे चल रहा है वन प्लस ईयरबड जी का गिव अवे, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको करना है इस चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपका बेस्ट पिक कौन सा है इस लिस्ट में से, और साथ ही में आपको अपनी Instagram आईडी भी मेंशन करनी है। और अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के चौथे नंबर के फोन की तरफ, और ये फोन है iQOO 7 Legend। इस फोन में आपको 6.62 इंच का फुल HD plus 120 hertz का AMOLED display देखने को मिलता है, HDR10 plus के सपोर्ट के साथ। प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon triple eight, GPU आपको देखने को मिलेगा Adreno 660, LPDDR5 RAM और UFS 3.1 storage के साथ। इस फोन का AnTuTu score है सेवन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड। बात करें इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में हमें 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और इससे आप 4K video ले पाएंगे 30 FPS पे, और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। 4000 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है 66 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 22 मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। इस फोन में आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेगा। साथ ही इस फोन का वेट है 9 ग्राम और मोटाई है 8.7 mm। ये फोन आप सिर्फ एक ही कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे जो कि है लेजेंडरी ट्रैक डिजाइन। इसका eight plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आप फोर्टी थाउजेंड में खरीद पाएंगे। तो आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमियों की, और इस फोन की जो सबसे बड़ी कमी है वो है इस फोन का बैटरी बैकअप। इस फोन की बैटरी आठ से दस घंटा भी लास्ट नहीं करती है नॉर्मल यूजेज में भी। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की तो वो है इस फोन का अनपॉलिश यूआई, जिसमें काफी ज्यादा बग्स देखने को मिलते हैं। तो इस लिस्ट में से आपको कोई फोन परचेज करना हो या फिर प्राइस चेक करना हो तो इन सभी का आपको बेस्ट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर के फोन की तरफ, और ये फोन है ओप्पो की तरफ से Reno6 Pro। इस फोन में आपको 6.55 इंच का फुल एच डी प्लस 90 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, एच डी आर टेन प्लस के सपोर्ट के साथ, और साथ ही इस फोन के स्क्रीन में मिलेगा आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन और ओलियोफोबिक कोटिंग भी। अब बात करते हैं इस फोन के प्रोसेसर की, तो इस फोन में आपको मीडियाटेक डिमेंसिटी 1200 देखने को मिलता है। जीपीयू आपको देखने को मिलेगा माली G seventy seven, L P D D R four X RAM और U F S three point one storage के साथ। इस फोन का ऑन टू स्कोर है फोर लाख नाइन्टी टू थाउजेंड। अगर बात करें इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में हमें 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 एफपीएस पे, और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 एफपीएस पे। 4500 एमएएच की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है 66 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है 31 मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। 11 5G बैंड देखने को मिलेंगे, IP54 की वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस की रेटिंग देखने को मिलेगी और साथ ही मिलेगा आपको डॉल्बी एटमॉस। इस फोन का वेट है 177 ग्राम और मोटाई है 7.6 mm, तो ये फोन काफी पतला और काफी ज्यादा हल्का भी है। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, अरोरा और स्टेलर ब्लैक। इस फोन का twelve plus two fifty six GB वाला वेरिएंट आप 38,000 में खरीद पाएंगे। तो आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमियों की, तो ये फोन एक कैमरा सेंट्रिक फोन है। इसके बाद भी आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलेगा और साथ ही इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर भी देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपको ये वीडियो यहाँ तक पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करो, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दो ताकि हमारी जो लेटेस्ट वीडियो है वो आप सबसे पहले देख पाए। तो अब आ गए हैं हम अपने लिस्ट के नंबर 2 पोजीशन के फोन पे, और ये फोन है सैमसंग की तरफ से S20 FE 5G। तो इस फोन के स्पेसिफिकेशंस जाने उससे पहले मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि इस फोन के लिए आपको अपना बजट दो हजार रुपए बढ़ाना पड़ेगा। तो जो लोग अपना बजट बिल्कुल भी नहीं बढ़ाना चाहते हैं वो इस फोन को स्किप कर सकते हैं। तो जानते हैं इस फोन के स्पेसिफिकेशंस। तो इस फोन में आपको 6.5 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा गोरिल्ला ग्लास 3 के प्रोटेक्शन के साथ, और इस फोन में आपको मिलेगा प्लास्टिक बैक। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की, तो इस फोन में आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 865 देखने को मिलता है। जीपीयू आपको देखने को मिलेगा एडिनो 650, LPDDR5 RAM और UFS 3.1 स्टोरेज के साथ। इस फोन का ऑन टू स्कोर है फाइव लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड। अब बात करते हैं इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में हमें twelve plus eight plus twelve megapixel का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 एफपीएस पे, और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे भी आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। 4500 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है 25 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है एक घंटा 20 मिनट इस फोन को 20 टू 100% चार्ज करने में। इस फोन में आपको IP68 की वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस की रेटिंग देखने को मिलती है। साथ ही मिलेगा आपको डॉल्बी एटमॉस। इस फोन का वेट है 190 ग्राम और मोटाई 8.4 mm। ये फोन आप तीन कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, क्लाउड लेवेंडर, क्लाउड मिंट और क्लाउड नेवी। इसका eight plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आप 42,000 में खरीद पाएंगे। तो आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमियों की। तो आजकल आपको 20,000 के जो नीचे स्मार्टफोन आते हैं उसमें भी आपको 65 वाट की चार्जिंग ब्रिक देखने को मिल जाती है, मगर इस फोन के साथ आपको सिर्फ 15 वाट का चार्जर देखने को मिलेगा। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की तो वह इस फोन का प्लास्टिक बैक। अगर इस फोन में ग्लास बैक दिया होता तो इसके लुक्स काफी ज्यादा बेहतर हो जाते। तो फाइनली आ गए हम अपने लिस्ट के नंबर 1 पोजीशन के फोन पे और ये फोन है OnePlus 9। इस फोन में आपको 6.55 इंच का फुल HD plus 120 hertz का फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। साथ ही इस फोन में मिलेगा आपको HDR10 plus का सपोर्ट और इस फोन के फ्रंट और बैक में आपको मिलेगा गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो इस फोन में आपको Qualcomm Snapdragon 888 देखने को मिलता है। जीपीयू आपको देखने को मिलेगा Adreno 660 LPDDR5 RAM और UFS 3.1 स्टोरेज के साथ। इस फोन का AnTuTu स्कोर है 7,21,000। बात करें इस फोन के कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। साथ ही इसमें मिलेगा आपको हैसलब्लैड कलर कैलिब्रेशन भी और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। 4500 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलेगी 65 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है 29 मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। इस फोन का वेट है 183 ग्राम, मोटाई है 8.1 mm। ये फोन आप तीन कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक, आर्कटिक स्काई और विंटर मिस्ट। इसके eight plus one twenty eight GB वाले वेरिएंट का अभी जो लिस्टेड प्राइस है वो है 45,000। मगर आप वन प्लस की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको आईसीआईसीआई के कार्ड्स पे 8,000 का फ्लैट डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमियों की और इस फोन में भी आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलेगा। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की तो वो है ओवर हीटिंग। ये फोन नॉर्मल यूजेज में भी काफी ज्यादा हीट करता है। तो अब बात कर लेते हैं मेरे वर्डिक्ट की। तो मैं इस लिस्ट में से आपको कोई भी फोन रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि जल्द ही वन प्लस का 9RT लॉन्च होने वाला है और उसका जो प्राइस रहने वाला है वो अराउंड 40,000 होगा। तो आप थोड़े दिन वेट करिए और वन प्लस 9RT के साथ जाइए। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करो, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करो और आपको जानना है best smartphone under 50,000 के बारे में तो उस वीडियो के लिंक ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।